हेलो फ्रेंड्स, JAVA-Desi के नए video में आप सभी का स्वागत है। और आज हम बात करेंगे एक JAVA प्रोग्राम की जिसमें आपको किसी भी नंबर का factorial निकालना होगा। Factorial का मतलब सिंपली यही है कि अगर आपको टू का factorial निकालना है, आपको क्या करना है, टू इंटू वन। थ्री का factorial निकालना है तो थ्री के नीचे के जितने नंबर हैं उन सबको आपको मल्टीप्लाई करना है। JAVA के अंदर इस तरह के प्रोग्राम्स आपको लिखने के लिए दिए जाते हैं जिसमें आपको factorial निकालना होता है। अब factorial को निकालने के काफ़ी सारे तरीके हैं। मैं आपको एक सिंपल सी लॉजिक से इस factorial को निकालने का तरीका बताऊंगा और यहाँ हम factorial को फाइंड करने से ज़्यादा इंटरेस्टेड होंगे जो प्रोसेस हम फॉलो कर रहे हैं JAVA में एक प्रोग्राम को लिखते समय। तो जैसे कि मैंने मेरे लास्ट लेक्चर में बनाया था कि हम एक class कैसे बनाते हैं, हमने ये भी सीखा था कि हम एक पैकेज कैसे क्रिएट करते हैं और उसके अंदर हम एक class क्रिएट करते हैं। अब हम इस class के अंदर अपना प्रोग्राम लिखना चाहते हैं और इसके लिए हम क्या करेंगे, एक factorial बनाने वाला प्रोग्राम लिखेंगे। तो यहाँ पर आप देखो, मैंने एक प्रोग्राम यहाँ पर लिख कर रखा है, बहुत ही बेसिक सा प्रोग्राम है, बट इस समय मैं चाहता हूँ कि हम वर्ड बाय वर्ड इस प्रोग्राम को डिकोड करें। तो यहाँ पे आप देखो, सबसे पहले हमारा पैकेज, जहाँ पर भी, जहाँ पे भी हमने अपना पैकेज बनाया है, सबसे पहली लाइन में हमें पैकेज मिल जाता है। दूसरी लाइन में पब्लिक, पब्लिक एक एक्सेस मॉडिफायर है, मैंने आपको पहले ही बताया था। जैसे ही आप यहाँ पे पब्लिक ये यूज़ करोगे कीवर्ड, इससे होगा ये कि आपकी जो भी class होगी वो आप कहीं पे भी एक्सेस कर पाओगे। इसके ऊपर हम और भी डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। इसके बाद ये दूसरा कीवर्ड है class. class ये बताता है कि इस पैकेज के अंदर ये हमारी class है। तो class भी बेसिकली क्या है, एक कीवर्ड है, ठीक है, जो ये जो सिंपली ये बता देगा कि factorial one is our class. आप चाहो तो यहाँ पे पब्लिक नहीं लिखोगे, और अगर आप यहाँ पे पब्लिक नहीं लिखोगे तो आपको याद होगा जब हमने नोटपैड की programming की थी तो अगर हम पब्लिक नहीं लिखते हैं तो उससे क्या असर होता है। इसके बाद ये जो है ना, ये हमारा है class का नाम, ये हमारा है class का नाम है, ठीक है। इसके बाद आप देखो तो हमने एक पहला ब्रैकेट दिया है। तो ये देखिए, ये रेड कलर का ये जो ब्रैकेट है, ये जो देखिए ये रेड कलर का ब्रैकेट है, ये ब्रैकेट लाइन नंबर इलेवन के ब्रैकेट के लिए है। वैसे ही जो यहाँ पे हमने ब्रैकेट यूज़ किया है लाइन नंबर फोर पे, वो लाइन नंबर टेन के लिए है। और वैसे ही हमने जो लाइन नंबर सिक्स पे ब्रैकेट यूज़ किया है वो लाइन नंबर एट पे क्लोज हो रहा है। तो सिंपल सी बात है कि तीन ब्रैकेट्स ओपनिंग के हैं और तीन ब्रैकेट्स क्लोजिंग के हैं। तो I hope ये छोटी-छोटी चीज़ें आपको पता होंगी और जिन्हें नहीं पता है उनके लिए हम लोग ये कर ही रहे हैं। अब सबसे पहले देखिए लाइन नंबर फोर पे चलते हैं। तो ये हमारा बेसिक सिंटैक्स है, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, और आपने लिखा है स्ट्रिंग आर्ग्स, ठीक है। एक एक वर्ड बाय वर्ड मैं आपको इन चीज़ों के मीनिंग बताऊंगा, लेकिन अभी आप इतना समझिए कि हम जब भी एक JAVA programming नया नया सीख रहे होते हैं तो ये सब कुछ हमारे लिए एक मेन मेथड की तरह है, ठीक है। So this is our main method. Main method के का जो ब्रैकेट है लाइन नंबर फोर पे, वो लाइन नंबर टेन पे क्लोज हो रहा है। तो इस लाइन नंबर टेन को क्लोज करने से पहले मुझे ये प्रिंट स्टेटमेंट लिखना पड़ता है, प्रिंट स्टेटमेंट लिखना पड़ता है। और आप यहाँ पे देखो मैंने ये प्रिंट स्टेटमेंट लिख दिया है। तो एक सिंपल सी बात मैं आपको कहता हूँ कि ये जो हमारा मेन मेथड है और ये हमारा प्रिंट स्टेटमेंट है, ये दोनों आपस में दोस्त हैं, ये दोनों एक दूसरे के साथ चलते हैं। अब इन दोनों ब्रेसेस के बीच में यहाँ पर हम अपने प्रोग्राम का लॉजिक लिख रहे हैं। ये जो एरिया है ना, ये यहाँ पे हम लोग अपने प्रोग्राम का लॉजिक लिख रहे हैं। सबसे पहले इस पूरे प्रोग्राम में आप देखोगे हमने दो चीज़ें इंट्रोड्यूस की हैं। क्या? तो एक है हमारा ये एफ ए सी टी फैक्ट, ठीक है, जो factorial रिप्रेजेंट कर रहा है, और दूसरा है हमारा आई, ठीक है। आप देख लो, बस इन दोनों के ऊपर हमने अपना पूरा प्रोग्राम लिख लिया, एक factorial का फैक्ट और एक Integer हमने डिक्लेयर किया आई। हमारा जो एफ ए सी टी फैक्ट है और ये जो आई है, ये दोनों भी इनकी जो टाइप है वो क्या है, int है, ठीक है। इनका टाइप क्या है, int टाइप का है। किसी भी Integer का हम चाहते हैं कि प्रोग्राम में क्या फाइंड करें, factorial निकालें, तो उसके लिए हमने क्या किए हैं, वेरिएबल यूज़ कर लिए। तो ये देखिए मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये हमारा वेरिएबल है और ये जो int ये भी वेरिएबल है और ये भी हमारा वेरिएबल है। ये समझ लीजिए, इन दोनों वेरिएबल्स की मदद से हमने ये प्रोग्राम को लिखा है। अब देखिए यहाँ आपने एक डिक्लेरेशन किया कि भाई मेरा एक factorial है वेरिएबल जिसकी वैल्यू मैं कितनी डिक्लेयर कर रहा हूँ इनिशियली, वन। तो ये स्टेटमेंट में मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, यहाँ मैं बेसिकली डिक्लेयर कर दिया, ठीक है, मैंने ये डिक्लेयर कर दिया। अब वैसे ही आप देखोगे मैंने यहाँ फॉर लूप का इस्तेमाल किया है, ठीक है। तो थोड़ी सी बातें कर लेते हैं यहाँ पर कि फॉर लूप बेसिकली क्या है। तो देखिए फॉर लूप लिखने का तरीका होता है, आप यूँ ऐसे एक ब्रैकेट लगाओगे, एक यहाँ करली ब्रेस डालोगे और दूसरा करली ब्रेस डालोगे, और इसके अंदर आप अपनी कोई भी जो है कंडीशन यहाँ पर आप लिख सकते हो। अगर ये कंडीशन ट्रू रहेगी तो फॉर लूप के अंदर अगर ये कंडीशन ट्रू रहेगी तो हम इस ब्रैकेट में लिखा हुआ जो कुछ भी लॉजिक है उसको क्या कर देंगे, एग्जीक्यूट कर देंगे। तो बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर आ जाइए, यहाँ पर आप देखिए हमारे पास एक फॉर लूप है, ये हमारा फॉर लूप है और इसके अंदर हमने कंडीशन लिख दी है, ये कंडीशन हमने डाल दी है और उसके अंदर हमारा ये लॉजिक का फाइनल लाइन हमने बनाया, fact is equals to fact into I, ठीक है। इसके अंदर जो हमने चीज़ें लिखी हैं उसमें क्या क्या है, इसमें तीन चीज़ें हमने बेसिकली मेंशन की हैं। यहाँ पर आ जाते हैं, तीन चीज़ें हमने मेंशन की हैं। एक हमने डिक्लेयर किया है कि हमारा एक Integer है जिसकी वैल्यू आई है और उसकी वैल्यू इनिशियली कितनी है, वन है। फिर हम बता रहे हैं कि उस आई की जो वैल्यू है वो कहाँ तक हो सकती है? किसी नंबर तक हो सकती है जो नंबर हमने फाइव डिक्लेयर की है, और फिर हमने आई प्लस प्लस लिखा है जिसका मतलब है कि हम उसको इंक्रीमेंट करना चाहते हैं। ठीक है, तो बिल्कुल आसान शब्दों में अगर आप चाहें इसको समझना तो इसका मतलब है कि हमारे आई की जो वैल्यू है वो ये कह रहा है कि वन से शुरू होगी, टू, थ्री, फोर और फाइव, ये पाँच एक एक करके इसकी वैल्यू होगी। और ये प्लस प्लस का मतलब ये है कि आप आगे की तरफ बढ़ोगे, वन से टू, टू से थ्री, थ्री से फोर और फोर से फाइव। फाइव जैसे ही हो गया उसके बाद ये लूप फॉल्स हो जाएगा। यहाँ पे मैंने आपको बताया था ना, ये जब तक ये लूप ट्रू रहेगा तभी तक आपके इस प्रोग्राम के अंदर का लॉजिक चलेगा। द मोमेंट फाइव से ज़्यादा या फाइव ख़त्म हो गया, ये वैल्यू फॉल्स हो गई, तो ये अंदर के लॉजिक को एग्जीक्यूट करना बंद कर देगा। तो वापस प्रोग्राम पे अगर आप आओगे ना तो यहाँ पे आप देखो, पहला हमने क्या किया, फैक्ट इसको डिक्लेयर कर दिया, फिर हमने ये लूप चला दिया जिसमें एक से लेकर पाँच तक जाएंगे और ये हमने लॉजिक लिखी। अब इस लॉजिक को समझने का तरीका देखना, मैं आपको ये समझा दूं कि अभी इस फैक्ट को आप ये मान के चलो और इस फैक्ट को आप डिफरेंट मान के चलो। ये देखने में ऐसा लगता है सेम है बट ये दोनों सिमिलर नहीं है, थोड़ी देर के लिए ऐसा मान लो। मैं यहाँ पर एक टेबल ड्रॉ कर रहा हूँ, यहाँ पे फैक्ट लिख रहा हूँ और यहाँ पे आई की वैल्यू लिख रहा हूँ, ठीक है। और इस टेबल में हम लोग जब वैल्यूज़ को डालेंगे तो आपको समझ में आएगा। बेसिकली मैं कोशिश कर रहा हूँ ड्राई रन करने की। तो आइए यहाँ देखते हैं। सबसे पहले देखिए फैक्ट की वैल्यू कितनी है, यहाँ पर वन है, तो मैंने यहाँ पे फैक्ट की वैल्यू कितनी ले ली, वन ले ली। अब दूसरा हमारा जो वेरिएबल है आई, आई की वैल्यू इनिशियली कितनी है, वन है, तो हमने यहाँ पे भी इसकी वैल्यू कितनी ले ली, वन ले ली। अब क्योंकि इन दोनों जगह पे वैल्यू वन है तो आप खुद ही देखो वन मल्टीप्लाइड बाय वन, तो इस वक्त हमारे factorial की वैल्यू कितनी आ जाएगी, वन आ जाएगी, ठीक है। अब द मोमेंट ये factorial की वैल्यू आपने यहाँ पे वन डिक्लेयर कर दी, अब यहाँ पे मैजिक देखिए, इस समय factorial की वैल्यू क्या हो रखी है, वन हो चुकी है, ठीक है। अब क्या करेंगे आप, लूप का दूसरा नंबर लेंगे। यहाँ जो पहला आपका वन था ये क्रॉस हो गया, अब आप लोगे टू, यानी कि अब आई की वैल्यू क्या लोगे आप, यहाँ पे टू ले लोगे आप, आई की वैल्यू अब आप टू ले लोगे, और जो factorial की वैल्यू है वो ये वाली वैल्यू इधर ट्रांसफ़र हो जाएगी, और वो वैल्यू कितनी है, वन है। और टू इंटू वन जब मैं करूँगा तो जो factorial की वैल्यू आएगी, जो फैक्ट की वैल्यू आएगी वो हो जाएगी टू, ठीक है। अब आई की वैल्यू फिर नेक्स्ट क्या होगी, मैं काम करता हूँ आपको सिंपल करने के लिए मैं यहाँ पे सारी वैल्यूज़ एक बार में आई की लिख लेता हूँ। ये आई की यही पांच वैल्यूज़ हैं, ठीक है। तो पहले यहाँ से आई into factorial. Factorial की इनिशियल वैल्यू कितनी है, वन है। ये वन जो है ये कहाँ से आया है, ये ऑब्वियसली यहाँ से आ रहा है, ये आ रहा है यहाँ से, ये आप समझने की कोशिश करना। ये इनिशियल वैल्यू है, ठीक है, ये वाली वैल्यू जो है ये इनिशियल वैल्यू है। अब जैसे ही यहाँ से ये ट्रेवल होके यहाँ आ गया, इसके बाद क्या हो रहा है, इसके बाद क्या हो रहा है, वन इंटू वन हो रहा है, वन इंटू वन मतलब इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन जो कर रहे हो आप वो वैल्यू यहाँ पे आ रही है, वो वन आ रहा है। अच्छा, अब ये नेक्स्ट वाले इटरेशन में ये वैल्यू को लेके चल रहा है, ये वैल्यू कहाँ से आ रही है, ये आ रही है फॉर लूप से जंप करके आ रही है ये वैल्यू, ठीक है। और ये टू को अब आप किसके साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो, वन के साथ, और ऐसे मैं एरो कर देता हूँ टू इंटू वन, तो ये नंबर दे रहा है टू। अब इसी में मैं आगे बढ़ रहा हूँ, अब आपको समझना आएगा, शुरू हो जाएगा। आप यहाँ पे क्या लाओगे, टू लाओगे, इसी टू को यहाँ लाओगे। अब मेरे को बताओ ये नंबर थ्री और टू कितना हो जाएगा, यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, ओके। और ये सिक्स फिर ये नंबर कहाँ जाएगा, यहाँ पे जाएगा, तो सिक्स इंटू फोर कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी फोर। और वैसे ही ये नंबर अब नेक्स्ट कहाँ जाएगा, इधर जाएगा, तो आप क्या करोगे, ट्वेंटी फोर इंटू फाइव करोगे, ये आपको दे देगा वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी। तो बेसिकली आप देखो ये आई की वैल्यू यहाँ फाइव की मैंने, ये factorial की वैल्यू कितनी की मैंने ट्वेंटी फोर, और मेरे फाइनल factorial की वैल्यू कितनी आई वन ट्वेंटी। इतना ही लॉजिक पार्ट है, यहाँ पे ये लॉजिक है, और हमने ये ब्रैकेट क्लोज किया है, ये याद रहे ये ब्रैकेट क्लोजिंग किसके लिए है, यहाँ पे। अगर आप प्रोग्राम में ये प्रिंट स्टेटमेंट इस ब्रैकेट के अंदर लिख दोगे तो आप करके देखना आपको किस तरह की प्रॉब्लम आती है। होगा क्या कि या तो प्रिंट नहीं होगा, और अगर प्रिंट होगा तो बार बार एक ही लूप के अंदर वो प्रिंट करता रहेगा स्टेटमेंट। तो याद रहे कि इस ब्रैकेट के बाहर आपको आपका प्रिंट स्टेटमेंट लिखना है, ठीक है। तो ये एक तरीका है, ठीक है। अब मैं आपको यही चाहता हूँ कि आप इस चीज़ को समझ चुके हो अगर, ठीक है, तो आप एक बार अपने eclipse में जाकर इस प्रोग्राम को करके देखो। मैं एक फाइनल आपको ये बता देता हूँ कि हमने बेसिकली किया क्या है, उसको मर्ज कर लेते हैं फटाफट। देख लीजिए आपको करना क्या था, आपने सबसे पहले एक class बना लेनी है, ठीक है। और ऑब्वियस बात है कि उस class का क्या होगा, कुछ class नेम होगा। जैसे मेरे केस में मैं क्या करूँगा, एक factorial ऐसा कुछ class का नाम डाल दिया है मैंने, और मैं क्या करूँगा, एक ओपनिंग ब्रैकेट दूंगा और उसको एक क्या करूँगा, एक क्लोजिंग ब्रैकेट दे दूंगा। अब ये class हमारी क्या होनी चाहिए, पब्लिक class होनी चाहिए, तो आपकी भी बिल्कुल इस तरह से कुछ आएगी। और यहाँ पे आपका कुछ पैकेज बनाया होगा आपने, जिन्होंने पैकेज और class क्रिएट करने की video नहीं, यहाँ पे आपका पैकेज का नेम आ जाएगा। अब जैसे ही आप पैकेज नेम तक पहुँच गए, इसके बाद आपको क्या करना होगा, एक मेन मेथड लिखना होगा। जैसे ही आप मेन मेथड में कह रहा हूँ तो मेन मेथड के साथ क्या चीज़ें आएंगी, एक और करली ब्रेस आएगा, उस ब्रैकेट की एक क्लोजिंग भी होगी। और जब मेन मेथड आता है तो मेन मेथड का फ्रेंड कौन है, एक है मेन मेथड का फ्रेंड है system dot out dot print L N. तो इसके लिए आप क्या करो ना, साइसो लिखना। अगर आप eclipse आईडी यूज़ कर रहे हो तो सिसआउट या साइसो लिखोगे और कंट्रोल प्लस स्पेस अगर आप प्रेस कर दो इसको, ठीक है, कंट्रोल और स्पेस प्रेस कर दोगे तो आपका यहाँ पे पूरा का पूरा print statement as it is आ जाएगा, ठीक है। अब इसके अंदर आपकी लॉजिक शुरू होगी, बट लॉजिक करने से पहले आपको दो वेरिएबल्स डिक्लेयर करने थे, ठीक है, दो वेरिएबल्स डिक्लेयर करने थे, दिमाग में ये बात रखनी है, दो वेरिएबल्स डिक्लेयर करने थे। कौन कौन से? तो एक तो है जी हमारा int ऑफ factorial, जिसको आप एफ एस टी, उसकी इनिशियल वैल्यू कितनी थी, वन थी, वो आपने टारगेट कर दिया, सेमीकोलन लगा दिया। दूसरा आप क्या यूज़ करोगे, फॉर लूप यूज़ करोगे। अब इस फॉर लूप के अंदर आप क्या करोगे, हमारा दूसरा वेरिएबल डिक्लेयर करोगे जो कि है int of i is equals to one, उसकी भी इनिशियल वैल्यू कितनी है, वन है। और उस आई के साथ आप क्या करो, number less than equal to, अभी पाँच कर दिया हमने, और यहाँ पे आई प्लस प्लस करोगे, प्लस प्लस इसलिए करोगे क्योंकि आपको इंक्रीमेंट चाहिए, और इस फॉर लूप के साथ यहाँ पे क्या आएगा, एक ब्रैकेट आ जाएगा, और इसके अंदर आप अपना लॉजिक लिखोगे कि भैया fact is equals to fact multiplied by I, ठीक है। और ये लॉजिक जैसे ही आप करोगे तो आपका प्रोग्राम जो है रन हो जाना चाहिए, और जैसे ही आपका प्रोग्राम रन हो जाएगा तो आपको इस नंबर पाँच की factorial की वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। अब इस प्रोग्राम को मैं मॉडिफाई करूंगा क्योंकि ये बिल्कुल ही बेसिक लॉजिक है, वो हम लोग देखते हैं इसी video के पार्ट टू में। अगर आपको video पसंद आ रही है तो आपको पता है आपको क्या करना।